नमस्कार फ्यूचर अफिंड़ और आपसरों नोगा स्वागत है मैं हूँ इमान सुक्मार इस वीडियो और हुनों बात करने के कुल दो कंपनी योग बारे में एक का नाम है नाम एनजपीसी और दूसरे कंपनी के नाम है रिनुका सुगर हाल फिलाल में दोनों कंपनी के एक कंपनी का रिजल्ट अच्छा आया है इसके बाजूद इस कंपनी के सेयर प्राइस में कुछ अशी खासी तीजी देखने को नहीं मिली है वहीं दूसरी कंपनी है जिसमें इसके रिजल्ट में थोड़ी गिराउट देखने को मिली है लेकिन इसके बाजूद उसके स्टो विजली बनाती है और उसको बेचने के काम भी करती है लेकिन अब यह इंडर्जी के सेक्टर में वी उतर चुकि इसके बारे में तवस्ति बात होगी लेकिन अभी बात कर लेते हैं कंपनी के हाली रिजल्ट के वारे में वर्तमान में देखेंगे इसका वर्तमान का सेयर पास से क्रिवन 45 रुपे का सपास है अच्छी बात ये पिछले 10-15 सालों से इस कंपनी का सेर पास जो एक रेंज बाउंड में भूम राता जिससे इस कंपनी के इन्वेस्टर उप गये थे उन्हें थोड़ी बहुत खुश्ती जरूर मिली है क्योंकि इस साल के सुरुवास से देख लकर प्रोफिट 1686 क्रोन हो गया है जानते हैं यह प्रोफिट क्यों बढ़ा है क्योंकि कंपनी जो पहले सिर्फ हाइड्रो पावर से बिजली बनाती थी पानी से बिजली बनाती थी उसकी कपसिटी थी 7970 मेगावाट लेकिन अब कंपनी रिनीवल इनर्जिक सेक्टर में लेए है नेपाल में धी बातर आतल्मि में चाहिकर कर रही है आप ðudis के सास्थभी देश्वों कर रहरी ए कंपनी का विस्तार दूसरे देसों इसे कंपनी का व्योंश喔 सबस्क्राइब बिद्ट मेरे सबस्क्राइब यह बनाती है जैब ऑब हुँ प्यूत सब्सक्राइब यह बिलौग करती तो श्मॉप फ्रक पांप mesma का है यह आने वाला वाल समय के लिए कैसे बहतर हो सकती है इतनोर पर बाथोगी लिए पहले आए है के वकिले 6500 आसपाइब आ दूर। तक तो इसका प्राइस तक्रीब नो दो सर्पे का सब्सक्राइब करता था लेकिन अगर 2022 के बात करें तो वही नो दो सर्पे से तो अब भी बहतर है रिजल्ट के बारे में बता देते हैं क्वाट 2 का इस कमनी का जो रिजल्ट आया है उसमें इस कंपनी का रिभिन्व 1903 क्रोण से बढ़कर 1888 क्रोण हो गया है यानि कि आपने देखा कंपनी का कमाई बढ़ा है लेकिन प्रोफिट नहीं हुआ है प्रोफि इसके प्रोफिए कंपनी करने के सारी प्रोफिण को प्रोफिफल्त आफिशे करनेके लग युद्धर करने में इस वजद से क्पनी में इस्पहर्म में जब सारी क्रोफिश देखने में को थे लेकिन میں लंब देखने हैं तो कमपनी जस तरह की स्बुच पर द tile कि कृृश द वैसे तो यह होता है इथायल अल्कोहली लेकिन इसको फ्यूल की तरह भी प्रयोग किया जा सकता है बहर सरकार का लक्ष है कि 2025 पेट्रोल में इथिनॉल की ब्लेंडिंग 20% तक इंक्रीज की जाएगा जाएगा जो फ्यूल की तरह यूज किया जाएगा तो जो खरिदने वाले कंपनिया है वो भी इथिनॉल खर देंगी और इथिनॉल बनाता कौन है इथिनॉल बनाता है सुग रिफार इंज अर्थाते जितनी मर्जीं जाहे है डिशाध शौक्स स कबना जाता है यह एक धर खत्म सब्यूज ini और इनुसलिए इसलिए इतनॉल का रहे समय हो और सभक बढ़ेगा क्योंकि से गाडिया कट्रेग से इलेक्रिकरिक और по पिम्र्क्राइभ पीक्स नि rainforest इंधन की तरफ इंजन की तरफ मूब कर रही है इस लिहाज से यह company का फी मायने रखती है और जैसे मैंने बताया increase हो रहा है इस company का revenue quarter to quarter तो आने वाले से में जो losses कम होंगे तो profit भी company का बढ़ने लगेगा तो यह basically दो company के बारे में जो quarter रिजल्ट आया था और कुछ बाते थी जो मैंने आपको बताई आप अपने वीएक से समझ करें इंबेस्टमेंट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं कमने ठीक है और इस company का future भी bright है यदि आपके पास share बजार में investment करने के लिए डिमेंट अकाउंट नहीं तो मैं आपको recommend करूंगा आप पेंजलों के साथ अपना फ्री डिमेंट अकाउंट open करा सकते हैं निक डिस्क्रिप्शन ने दिया गया है मिलता है नेक्स वीडियो में तब तक लिए धने बात सुक्रिया